अब आपको बताते हैं कि Vasant Panchami के पर्व की हम चर्चा कर रहे हैं, मां सरस्वती की बातें कर रहे हैं, तो इस सरस्वती मां की पूजा अर्चना किस तरीके से होगी ये भी, लेकिन सबसे पहले आप ये जानिए कि पंचमी का जो त्योहार है इसका महत्व क्या है। माघ माह की शुक्ल पक्ष की पंचमी जो तिथि होती है उसको विद्या बुद्धि की जो देवी होती है मां सरस्वती, उनकी पूजा की जाती है, उन्हें मनाया जाता है, रिझाया जाता है, उपासना की जाती है। इसी दिन उपासना के महापर्व को Vasant Panchami कहा जाता है। ये माघ माह की शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि होती है। पंचमी तिथि अपने आप में बहुत ज्यादा पूर्णा तिथि है, हर तरीके से आपको सब कुछ देने में सक्षम है। वह कुछ विशेष ऐसे शुभ काल में से एक होने के कारण इसको अबूझ मुहूर्त भी कहा जाता है। इसमें आप कोई भी काम कर सकते हैं, विवाह का कार्य, निर्माण कार्य, एंगेजमेंट करनी है, कोई नई चीज आपको खरीदनी है, आप उसे कर सकते हैं। ऋतुओं के इस संधि काल में, यानी कि शरद ऋतु धीरे-धीरे कम हो रही है, गर्मी का आगमन हो रहा है, तो इस ऋतु के संधि काल में ज्ञान और विज्ञान दोनों का वरदान मां सरस्वती दे सकती है। इसके अलावा संगीत का, कला और आध्यात्म का आशीर्वाद भी इस काल में बहुत आसानी से मां सरस्वती की कृपा के द्वारा आपको मिल सकता है। अगर कुंडली में विद्या बुद्धि का योग नहीं है, यानी आपकी कुंडली में पंचम भाव ठीक नहीं है, बृहस्पति की पोजीशन ठीक नहीं है, बुध नीच का है या फिर पापी ग्रहों के साथ युति कर रहा है, तो विद्या कहां से आएगी? मां सरस्वती इस Vasant Panchami के पावन पर्व पर आपको विद्या और बुद्धि दोनों का वरदान देंगी। शिक्षा की बाधा का आपकी पत्रिका में योग है, तो इस दिन पूजा करके इन सारे ग्रहों को ठीक किया जा सकता है, क्योंकि मां सरस्वती कुछ ना कुछ आपको ऐसा देकर ही जाएंगी, बशर्ते आप पूरी श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ मां सरस्वती की पूजा अर्चना करें। अब आपको बताते हैं कि कैसे करनी है मां सरस्वती की उपासना और कौन-कौन सी छोटी-छोटी बातों का आपको पूरी पूजा अर्चना में ध्यान रखना है। इस दिन पीले, वसंती या फिर सफेद रंग के वस्त्र ही आपको धारण करने हैं। काले नीले वस्त्र ना पहन लीजिएगा पूजा के समय। पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुंह करके पूजा की शुरुआत करनी है, क्योंकि ये बृहस्पति का स्थान होता है। और मां सरस्वती को पीला वस्त्र बिछाकर एक आसन देकर उस पर स्थापित करना है। मौली से केसर जरूर इस्तेमाल करिएगा। केसर, हल्दी, हल्दी वाले चावल, मिठाई, फल फूल इत्यादि रखकर, मिश्री रखकर, दही और मेवा का हलवा जो कि पीले रंग का बना हो, केसर के द्वारा या पीला रंग बना हुआ हो, उनके पास श्रद्धापूर्वक आप रख दीजिए। सूर्योदय के बाद ढाई घंटे या सूर्यास्त के बाद ढाई घंटे, इस समय मां सरस्वती की पूजा अर्चना आपको जरूर करनी है। मां सरस्वती श्वेत चंदन और पीले तथा सफेद पुष्प, सफेद चंदन आप ले लीजिएगा, ये शुद्ध होना चाहिए। पीले या सफेद फूल ले लीजिएगा, अपने दाएं हाथ से अर्पण कर दीजिएगा। और केसर मिश्रित खीर जरूर अर्पण करें, ये बहुत ज्यादा सर्वोत्तम रहेगा। और मां सरस्वती के मूल मंत्र जो कि सभी बच्चों को जपना चाहिए, ओम एंग सरस्वते नमः, ओम एंग सरस्वते नमः मंत्र का जाप आपको हल्दी की माला से करना होगा। ये आपके लिए बहुत ज्यादा सर्वोत्तम रहेगा। एक चीज भी रखना है, वो भी आपको बता रहा हूं, काले नीले कपड़ों का भूल कर भी पूजा में प्रयोग ना करिएगा। ऐसा ना हो यदि आपने काले नीले कपड़े पहन लिए, सारी पूजा उपासना करी आपने और मां सरस्वती का आशीर्वाद मिलने में कुछ आपके पास कमी पेशी हो जाए। तो सारी सावधानियां आपको पहले ही बता रहे हैं ताकि आप किसी भी तरह की त्रुटि या गलती बिल्कुल ना करें।